ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
Rajasthan की सभी 25 सीटों पर मतदान होने के बाद परिणाम को लेकर कयासबाजी का दौर शुरू हो गया है। नेताओं, ब्यूरोक्रेट्स और आमजन के बीच यह चर्चा जोर शोर से चल रही है कि कांग्रेस कितनी सीटें जीतेगी और BJP के खाते में कितनी सीटें आएंगी। PoliTalks ने बूथवाइज वोटिंग ट्रेंड, नेताओं और राजनीति के स्थानीय जानकारों से मिले इनपुट के आधार पर जीत हार की तह तक जाने की कोशिश की है। PoliTalks के आकलन के अनुसार Rajasthan में कांग्रेस को 8 से 10 और BJP को 15 से 17 सीटों पर जीत मिल सकती है। आइए देखते हैं प्रदेश की किस सीट पर किस पार्टी का पलड़ा रहेगा भारी। Jodhpur. सबसे पहले बात करेंगे Rajasthan की सबसे हॉट सीट रही Jodhpur की। सीएम अशोक गहलोत के बेटे के चुनाव लड़ते ही सूर्यनगरी में चुनावी तपिश बढ़ गई थी। हर कोई इस सीट के परिणाम जानने को लेकर बेताब है। हमारी पड़ताल में यह सीट कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिख रही है। कांग्रेस के Vaibhav Gehlot कम से कम 40,000 और अधिकतम 1 लाख वोट से यहां चुनाव जीत सकते हैं। वैभव को शेरगढ़, लोहावट और Jodhpur शहर विधानसभा सीट छोड़कर बाकी सीटों से बढ़त मिलना तय है। वैभव को सबसे ज्यादा लीड सरदारपुरा से करीब 35,000 और पोकरण से 15,000 वोटों की लीड मिल सकती है। nagaur. प्रदेश में दूसरा सबसे रोचक मुकाबला देखने को मिला मारवाड़ की nagaur सीट पर। BJP ने यहां अपना प्रत्याशी खड़ा न करके हनुमान बेनीवाल से गठबंधन किया। उसके बाद nagaur का मुकाबला चर्चा में आ गया। मतदान के बाद यह निकलकर सामने आया है कि कांग्रेस की ज्योति मिर्धा करीब 40 से 50 हजार वोटों से यह सीट निकाल सकती है। ज्योति की जीत की वजह मुस्लिम और SC/ST voters का उनके पक्ष में मतदान करना है। वहीं BJP के परंपरागत वोटर्स, खास तौर पर सामान्य वर्ग की जातियों ने वोटिंग में ज्यादा रुचि नहीं दिखाई। ज्योति को परबतसर, डीडवाना और मकराना में लीड मिलना तय है, तो हनुमान को खिमसर में अच्छी लीड मिलेगी। बाड़मेर। बॉर्डर इलाके की बाड़मेर सीट का मुकाबला भी मानवेंद्र सिंह और कैलाश चौधरी के बीच काफी रोचक हुआ। शुरुआत में कांग्रेस के पक्ष में यहां माहौल एक तरफा था। पहले माना जा रहा था कि कांग्रेस अच्छे अंतर से यह सीट निकालेगी, लेकिन पीएम Narendra Modi की सभा और सनी देओल के रोड शो के बाद यहां माहौल ही बदल गया और BJP कड़ी टक्कर देने की स्थिति में आ गई। फिर भी मानवेंद्र सिंह मुस्लिम, राजपूत और एससी वोटों के बलबूते बढ़त बनाए हुए हैं। जैसलमेर और शिव में मानवेंद्र सिंह को अच्छी बढ़त मिलनी तय है। वहीं बायतू से कैलाश चौधरी को अच्छी सफलता मिलेगी। चौधरी के पक्ष में जाटों और सामान्य वर्ग ने भी अच्छी वोटिंग की। karoli Dholpur. इस सीट पर कांग्रेस ने शुरुआत से लेकर अंत तक बढ़त बनाए रखी है। यहां जातिगत और सियासी समीकरण भी कांग्रेस के पक्ष में थे।
BJP ने तमाम कार्यकर्ताओं की नाराजगी के बाद मनोज राजौरिया को टिकट देकर जोखिम ले लिया। लिहाजा BJP वोटर्स में मतदान के दौरान रुचि नहीं देखी गई। इस सीट पर कांग्रेस ने जाटव कार्ड खेला और पहली बार Dholpur के स्थानीय नेता को मौका मिला। 8 में से पार्टी के सभी 6 विधायकों ने जमकर प्रत्याशी के लिए मेहनत की। ऐसे में karoli और Dholpur को छोड़कर सभी विधानसभा सीटों पर कांग्रेस को अच्छी लीड मिलना तय है। कांग्रेस यहां सबसे बड़े अंतर से जीत मानकर चल रही है। टोंक सवाई माधोपुर। टोंक सवाई माधोपुर सीट पर भी कांग्रेस शुरुआत से मजबूत नजर आई। यही वजह रही कि आचार संहिता लगने से पहले पीएम मोदी को सबसे पहले टोंक में सभा करनी पड़ी। दरअसल यहां कांग्रेस के नमो नारायण मीणा जातिगत समीकरणों से बेहद मजबूत बने रहे। मीणा, एससी, जाट और मुस्लिम वोटर्स कांग्रेस के पक्ष गए तो सामान्य वर्ग और गुर्जर वोट बैंक BJP के सुखबीर सिंह जौनपुरिया के पक्ष में। जौनपुरिया से नाराजगी और उनके बाहरी होने के चलते भी BJP को नुकसान हुआ। मीणा को खंडार, निवाई और मालपुरा को छोड़कर हर जगह से बढ़त मिलने की पूरी संभावना है। सीकर। इस सीट पर कांग्रेस शुरुआत से बढ़त बनाए हुए दिख रही थी, लेकिन मतदान तक यहां फिर BJP और कांग्रेस में रोचक मुकाबला बन गया। हालांकि कांग्रेस के महरिया ने अपने अनुभव और मैनेजमेंट के बलबूते मुकाबले में खुद को पिछड़ने नहीं दिया। श्री माधोपुर और चौमू को छोड़कर हर विधानसभा से महरिया को बढ़त मिलने के पूरे आसार हैं। हालांकि पहले महरिया बड़ी जीत दर्ज करते दिख रहे थे, लेकिन अब जीत का आंकड़ा 50,000 या इसके आसपास रह सकता है। Jaipur gramin. दो खिलाड़ियों की रोचक जंग में कौन जीतेगा ये जानने को सभी उत्सुक हैं, लेकिन मतदान के बाद जो रुझान निकलकर बाहर आया उसके तहत निशानेबाज पर डिस्कस थ्रोअर भारी दिख रही है। मजबूत जातिगत समीकरणों के चलते कांग्रेस की Krishna Poonia ने BJP के rajyavardhan singh राठौड़ को जोरदार टक्कर दी। झोटवाड़ा और थोड़े से फुलेरा विधानसभा क्षेत्र को छोड़ दें तो सभी जगह से कांग्रेस को बढ़त मिलती दिख रही है। जाट, मुस्लिम और SC/ST voters ने कांग्रेस को भरपूर समर्थन दिया। ऐसे में पूनिया के करीब 50,000 से चुनाव जीतने की संभावना है। झोटवाड़ा से BJP की लीड का हिसाब कांग्रेस जमवा रामगढ़ विधानसभा से पूरी कर सकती है। Dausa. BJP और कांग्रेस दोनों प्रमुख दलों ने महिलाओं को उतारकर Dausa का दंगल रोचक बना दिया है। यहां BJP अगर जसकौर का टिकट पहले घोषित कर देती या फिर किरोड़ी मीणा के पसंद के नेता को टिकट देती तो यह सीट आसानी से निकाल सकती थी, लेकिन ये दोनों गलतियां करके BJP ने खुद ही कांग्रेस को मुकाबले में आने का मौका दे दिया। बताया जा रहा है कि यहां मीणा समाज ने सविता मीणा के पक्ष में ज्यादा वोटिंग की, एससी का वोट भी कांग्रेस के ज्यादा गया है। ऐसे में सीट पर कांग्रेस की जीत के आसार ज्यादा बन रहे हैं। sri ganganagar. इस सीट पर भी कांग्रेस के जीतने की संभावना बढ़ गई है। मौजूदा सांसद निहाल चंद मेघवाल की वोटर्स में नाराजगी उन्हें भारी पड़ती दिख रही है। निहाल चंद के अपने कस्बे रायसिंह नगर से पिछड़ने के पूरे आसार हैं। हालांकि युवा वोटर्स ने मोदी लहर में बहते हुए BJP को वोट देते हुए ऑक्सीजन देने की कोशिश की है। मुकाबला यहां अभी भी टक्कर का माना जा रहा है, लेकिन कांग्रेस का पलड़ा भारी दिख रहा है। Bharatpur.
Bharatpur सीट पर अब भी मुकाबला दिलचस्प है। मतदान के बाद भी यही सामने आ रहा है कि दोनों दलों में टक्कर है। जातिगत आधार पर हुई वोटिंग पर बात करें तो कांग्रेस मजबूत दिख रही है। सियासी समीकरणों के तहत अगर बसपा ने खेल बिगाड़ दिया तो फिर BJP बाजी मार सकती है। लिहाजा यह पता नहीं चल पा रहा है कि Bharatpur के रण में कौन बाजी मारेगा। Alwar में एक साधु और राजा के बीच रोचक जंग देखने को मिली। मतदान से पहले तक दोनों उम्मीदवारों के बीच टक्कर दिख रही थी, लेकिन मतदान के बाद स्थिति BJP के पक्ष में जाती दिख रही है। BJP के बालकनाथ के पक्ष में मुंडावर बहरोड़ और किशनगढ़ बास में अच्छी वोटिंग हुई है। कांग्रेस के भंवर जितेंद्र सिंह को मेव मुस्लिम, मीणा और एससी के वोटों के भरोसे जीत हासिल हो सकती थी, लेकिन मीणावाटी राजगढ़ में कम मतदान प्रतिशत होना कांग्रेस के लिए खतरे की घंटी बजने जैसा है। ऐसे में परिणाम किसके पक्ष में रहेगा, अभी कहना जल्दबाजी होगी। हालांकि BJP का पलड़ा थोड़ा भारी लग रहा है। राजसमंद मेवाड़ की सीट पर लगातार दूसरी बार BJP की जीत तय है। कांग्रेस ने सीपी जोशी की सिफारिश पर यहां देवकी नंदन काका को टिकट दिया, लेकिन जैसे ही BJP ने jaipur के पूर्व राजघराने की सदस्य दिया कुमारी को यहां से उतारा तो सारा माहौल BJP के रंग में रंग गया। यहां पर अब सिर्फ इस बात पर चर्चा हो रही है कि BJP कितने वोटों से जीतेगी। देवकी नंदन काका जातिगत समीकरणों से बेहद कमजोर नजर आ रहे हैं। अगर कांग्रेस किसी रावत को यहां से मौका देती तो मुकाबला बन सकता था। चित्तौड़गढ़ सीट पर भी कांग्रेस शुरुआत से ही मुकाबले में कमजोर नजर आई। ऊपर से बाहरी प्रत्याशी गोपाला सिंह इड़वा को मैदान में उतारकर कांग्रेस ने अपनी मुश्किलें और बढ़ा दी। इड़वा को यहां गुटबाजी का भी सामना करना पड़ा। मोदी की सभा के बाद माहौल पूरा BJP के पक्ष में तब्दील हो गया। कह सकते हैं कि इड़वा को सिर्फ राजपूत समुदाय, मुस्लिम और एससी के वोट मिले, लेकिन सामान्य वर्ग और ओबीसी ने जमकर BJP के पक्ष में वोटिंग की। डूंगरपुर Banswara, यहां पर BTP पार्टी ने कांग्रेस का खेल बिगाड़ दिया है। सीधे तौर पर कह सकते हैं कि मुकाबला BJP बनाम BTP है। ऐसे में यहां कांग्रेस तीसरे स्थान पर जा सकती है, जिसका सीधा फायदा BJP को मिलता दिख रहा है। यहां मुकाबला त्रिकोणीय होने का सीधा फायदा BJP को मिल रहा है। BTP का वोट बैंक और कांग्रेस का वोट बैंक समान है। आदिवासी समाज ने BTP को समर्थन देकर कांग्रेस की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। उदयपुर, गुजरात से करीब 200 किलोमीटर दूर इस सीट पर मोदी लहर पूरे परवान पर रही। मोदी लहर में कह सकते हैं कि कांग्रेस उम्मीदवार रघुवीर मीणा मुकाबले में कहीं नहीं टिक पाए। कांग्रेस के पास रघुवर मीणा के अलावा कोई नेता ही नहीं था, लिहाजा टिकट देनी भी मजबूरी थी। लेकिन विधानसभा चुनाव हार चुके नेता को लोकसभा चुनाव में उतारने पर जनता ने उसे गंभीरता से नहीं लिया। स्पीकर सीपी जोशी और गिरिजा व्यास ने चुनाव से एकदम दूरी बनाए रखी। वहीं संघ और गुलाबचंद कटारिया प्रत्याशी अर्जुन के लिए श्री कृष्ण की भूमिका में रहे। मोदी की सभा ने BJP को एक सेफ जोन में ला खड़ा किया। यहां चर्चा केवल इस बात की है कि BJP कितने वोटों से जीतेगी। अजमेर, अजमेर में कांग्रेस के लिए कह सकते हैं कि चुनाव लड़ने के लिए ही सिर्फ प्रत्याशी खड़ा किया है। रिजू झुंझुनवाला की देरी से टिकट की घोषणा और बाहरी होना ही कांग्रेस की हार की इबारत लिख गया। स्थानीय नेताओं ने रिजू में जरा भी रुचि नहीं दिखाई। हालांकि उन्होंने पैसों के बल पर माहौल में गर्माहट देने की कोशिश की। उधर BJP ने जाट उम्मीदवार भागीरथ चौधरी पर दांव खेला। जाट और सामान्य वर्ग की जातियों ने ही कांग्रेस का खेल बिगाड़ दिया। करीब 1 लाख से ज्यादा से कांग्रेस यह सीट खो सकती है। केकड़ी और मसूदा के अलावा सब जगह BJP को बढ़त मिलते दिख रही है। भीलवाड़ा। भीलवाड़ा में संघ की सक्रियता की वजह से इस क्षेत्र को मिनी नागपुर के नाम से जाना जाता है। विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को यहां सिर्फ 2 सीट मिली थी। सीपी जोशी की सिफारिश पर यहां से रामपाल शर्मा को कांग्रेस ने टिकट दिया, लेकिन शर्मा BJP के सुभाष बहेरिया के सामने कहीं टिकते नहीं दिख पाए। शर्मा के करीब 2 लाख वोटों से यहां चुनाव हारने के पूरे आसार हैं। सीधे तौर पर कहें तो मुकाबला एक तरफा है। कोटा बूंदी। हाड़ौती की सीट पर कांग्रेस ने शुरुआत में धमाकेदार एंट्री की। विधायक राम नारायण मीणा को टिकट देकर कांग्रेस ने यकीनन BJP के ओम बिरला को चुनौती दी। बिरला पूरे चुनाव के दौरान अपनों से जूझते रहे, लेकिन मतदान तक आते आते बिरला अपने मैनेजमेंट के चलते न सिर्फ मजबूत हुए, बल्कि वोटिंग के दिन शहर के वोटर्स का भरोसा जीतने में कामयाब रहे। कांग्रेस अगर शुरुआती बढ़त बनाए रखती तो इस बार संघ की प्रयोगशाला वाली कोटा सीट पर कमाल कर सकती थी। जनरल सीट पर एसटी उम्मीदवार उतारने की कांग्रेस के प्रति नाराजगी कोटा शहर में साफ देखी जा सकती है। पाली। पाली में मुकाबला BJP के पक्ष में एक तरफा नजर आया। जातिगत समीकरण साधते हुए कांग्रेस ने बद्री जाखड़ को टिकट दिया। टिकट जाट वोटर्स ही राष्ट्रवाद और गुटबाजी के चलते बढ़ गए। ऐसे में मोदी लहर पर सवार होकर पीपी चौधरी का एक बार फिर संसद में जाना तय दिख रहा है। जालोर सिरोही। सबसे कमजोर मानी जा रही सीट पर कांग्रेस ने वाकई में जबरदस्त मुकाबला किया। रतन देवासी ने BJP के देवजी पटेल को कड़ी चुनौती दी। अंत तक मुकाबला नेट टू नेट रहा, लेकिन निर्दलीय विधायक संजय लोढ़ा की कार सेवा से बराबरी के मुकाबले में आखिर रतन देवासी की मुश्किलें बढ़ गईं। यहां हार जीत का अंतर 25,000 से 35,000 के बीच रहने की संभावना है। भारी मतदान के बाद पलड़ा BJP का ज्यादा भारी दिख रहा है। Jaipur शहर। Jaipur शहर का चुनाव पूरी तरह मोदी लहर के बीच हुआ है। ऐसे में ज्यादा माथापच्ची करने की यहां जरूरत नहीं है। बगरू, मालवीय नगर, सांगानेर और विद्याधर नगर से BJP को मिलने वाली बढ़त ही पार्टी के लिए बहुत होगी। ज्योति खंडेलवाल के लिए तो मतदान के दिन कई बूथों पर एजेंट तक नहीं बैठे। इसे परिणाम से पहले ही हथियार डालने के रूप में देखा जा रहा है। यहां से BJP करीब 2 लाख से अधिक वोटों से जीतते हुए दिख रही है। झुंझुनू।
इस संसदीय सीट पर शुरुआत से ही हवा BJP के पक्ष में ही दिखी। BJP ने मैदान में मजबूत प्रत्याशी नरेंद्र खींचड़ उतारा। खींचड़ हर तरफ से माहौल अपने पक्ष में करते हुए आगे बढ़ते रहे। कांग्रेस के श्रवण कुमार ने अंतिम समय तक कवर करने के अच्छे प्रयास किए, लेकिन फौजी बाहुल्य वाली सीट पर राष्ट्रवाद का असर छाया रहा। वहीं कांग्रेस के लिए गुटबाजी बड़ा सिरदर्द साबित हुई। तमाम समीकरणों के बावजूद BJP यह सीट अपने खाते में लाते हुए दिख रही है। मोदी लहर का अंडर करंट श्रवण कुमार का कई विधानसभा क्षेत्रों में गणित बिगाड़ गया। Churu सीट पर कांग्रेस ने जातिगत समीकरण नहीं साधे। महज अल्पसंख्यक मतदाताओं को खुश करने के लिए इस सीट पर मुस्लिम प्रत्याशी को उतारा। BJP के जाट प्रत्याशी राहुल कस्वां के सामने अंत तक रफीक मंडेलिया संघर्ष करते ही नजर आए। हालांकि पैसों के बल पर मंडेलिया माहौल बनाने में जुटे रहे, लेकिन मोदी और राष्ट्रवाद के फैक्टर में मुस्लिम को मौका देकर कांग्रेस ने जानबूझकर रिस्क ले लिया। 12 झालावाड़। पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के बेटे दुष्यंत सिंह के सामने कांग्रेस को कोई मजबूत प्रत्याशी अपनी पार्टी में नहीं मिला, लिहाजा BJP से पाला बदलकर आए प्रमोद शर्मा को टिकट दे दिया। वसुंधरा राजे के गढ़ और मोदी लहर में कांग्रेस मुकाबले में कैसे रही, यह किसी को बताने की जरूरत नहीं है। यहां BJP भारी अंतर से चुनाव जीत रही है। bikaner से इस बार अर्जुन मेघवाल का जबरदस्त विरोध था। मतदान तक मेघवाल को वोटर्स की नाराजगी का डर सताता रहा। देवी सिंह भाटी के खुले विरोध के चलते यही मान बैठे थे कि इस बार तो अर्जुन मेघवाल गए, लेकिन कांग्रेस की पकड़ वाले विधानसभा क्षेत्रों में हुई कमजोर वोटिंग और BJP के गढ़ में हुई अच्छी वोटिंग से लगता है कि अर्जुन मेघवाल की बात बन गई है। मतदान के बाद यह सीट BJP के खाते में जाती हुई दिख रही है। कुल मिलाकर कांग्रेस 10 सीटें और BJP 15 सीटें लाते दिख रही हैं। अब इसमें Alwar और Bharatpur की टक्कर वाली सीटें जिसके भी खाते में जाती है उसकी 2 सीटें बढ़ जाएगी। हालांकि यह एक कयास मात्र है। अंतिम तस्वीर 23 मई को नतीजे आने पर ही साफ होगी। Dinesh Dangi, PoliTalks news, Jaipur.
ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।